नमस्कार मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, शिक्षा का साहित्य में बस की सैर जो वल्लिकनन का लिखी हुई बाल मनोविज्ञान पर आधारित कहानी है। और सचमुच में हम लोग जब छोटे थे तब हम लोग उन कहानियों को जो समाज में किसी न किसी घटना को प्रदर्शित करती थी, वे काफ़ी रोचक लगती थी। और हम कह सकते हैं कि आज के संदर्भ में वैसी कहानियों को सुनाने वाले लोग नहीं हैं, क्योंकि उन कहानियों को परिवार के बड़े बुज़ुर्ग ही सुना पाते थे। और आज की संरचना हम कह सकते हैं कि ऐसी हो गई है कि अब समाज में एकल परिवार है, शहर में लोग रह रहा है और अलग अलग हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि परिवार के लोग रहते हैं। मित्रों, वल्लिकनन की बस की सैर, ये कहानी एक बच्ची जो जिसके नाम अली अमाई और उम्र आठ वर्ष की है और उस कहानी के माध्यम से एक बाल चरित्र का वर्णन किया गया है, जिसमें निर्भीकता, स्वाभिमान, वाक चातुर्य, संवेदना, जिज्ञासा, कल्पना, प्रबंधन, सौंदर्यानुभूति, सावधानी जैसे मान मानवीय गुणों को उन कहानी उस कहानी के माध्यम से दिखाने का प्रयास किया गया है। और कथा के अंत में एक ऐसी घटना आई है जहाँ पर एक बुजुर्ग महिला उस बच्ची को कह रही है कि बीते भर की इस लड़की को तो देखो, बड़ों की बात में टांग अड़ाती फिरती है और जैसे बड़ी पुरखिन हो। अमाई की यह परिपक्वता दर्शाती है। सचमुच में मित्रों, देखे कि कहानी है क्या। एक बल्ली अमाई नाम की लड़की थी जो अपने नाम से, या हम कह सकते हैं कि जैसे सामान्य रूप से बच्चे किसी न किसी रूप में किसी को उनके नाम के आधार पर या कोई ऐसे युक्ति निकाल देते हैं जो चिढ़ाने का एक माध्यम बन जाता है या उनके मनोरंजन का माध्यम बन जाता है। उसी तरह बली अमाई को भी उनकी साथ की लड़कियाँ कुछ न कुछ कह के चिढ़ाती थी और साधारणतः उसके नाम और उसमें कविता बली अमाई बली अमाई दूल्हे ने दी तुझे विदाई, बली अमाई बली अमाई गया कहाँ दुल्हा सौदाई, ऐसे मौके पर उसे कुछ न सूझता और वो सचमुच में इस तरह से कोई चिढ़ाता तो वो काफ़ी गुस्से में आ जाती थी और फिर वो घर चली जाती थी और सोचती थी कि सचमुच में माँ बाप हमारा नाम इस तरह से क्यों रखा। हालाँकि फिर बाद में ये गुस्सा उनका बहुत कम समय के लिए रहता था और फिर बाद में वो अपने गुस्से को ख़त्म कर देती थी। तो मित्रों, इस तरह की घटनाएँ होती रहती थी। एक बार की बात है, अंग्रेज़ सिपाही आया और अंग्रेज़ सिपाही को देखने के लिए गाँव के औरतें की तो होड़ लग गई, लेकिन बच्चे और बहुत सारे बुज़ुर्ग घर छोड़कर इधर से उधर भाग गए या कुछ कह सकते हैं कि उसको कि कहीं ना कहीं छिप गए। और लेकिन वो बलि अमाई सचमुच में वो थोड़ा भी नहीं घबराई और वो जो अंग्रेज़ सिपाही आया, उसे बलि अमाई ने सैल्यूट मारा और सलाम कहा। और उस अंग्रेज़ ने जब इस लड़की को देखा और इसके सलाम को देखते हुए उसने भी उसका उत्तर गुड मॉर्निंग में दिया। और सचमुच में अब वो आकर कहने लगी कि मैंने तो एक अंग्रेज़ से बात कर ली है और वो उसकी बहादुरी की एक बात हो गई समाज में। और सचमुच में ये उस सड़क पर जो बैठी रहती थी तो बैठे हुए बहुत सारी बातों को देखती थी और समझती थी। कभी बैलगाड़ी आ रहा है, बैलगाड़ी के, बैल के गर्दन की घंटी बज रही है, कभी कोई इधर से उधर जा रहा है, कभी कुत्ता इस रास्ते को क्रॉस करके उस रास्ते से जा रहा है, कभी भिखारी उस रास्ते से जाता है तो कभी फेरी वाला या दिन भर तांता लगा हुआ रहता है और वो उनको काफ़ी ध्यान से देखती रहती थी। लेकिन इन सबों में बस जो वहाँ से उस सड़क से गुजरती थी, वो सबसे आकर्षण का केंद्र था उसके लिए और वो बस को बहुत ध्यान से देखती थी। कभी कोई उस बस की चर्चा करता था या उस उस बस की सैर की चर्चा करता था तो वो जल भुन जाती थी, क्योंकि वो बस से कभी शहर में गई ही नहीं थी। और धीरे धीरे उसने अपने मन में सोचा कि मैं भी क्यों नहीं शहर में जाऊँ। और इसके लिए सचमुच में वो प्लान भी बना ली और शहर वहाँ से दस किलोमीटर था और शहर तक पहुँचने के लिए साठ पैसे की आवश्यकता थी, तीस पैसे जाने का और तीस पैसे आने का किराया। और लगभग एक घंटे की बात है ये दोनों आने जाने का, मतलब पैंतालीस मिनट का आने, पैंतालीस मिनट में जाने का। तो इस तरह से वो करके और एक बार वो बस के सवारी के लिए तैयार हो गई और जाकर बस को हाँक दी। सचमुच में जब कंडक्टर ने लड़की को देखा तो पूछा कि आखिर बस पर जाने वाला कौन है? और लड़की ने कहा कि दूसरा कौन, मैं ही जाऊँगी। और निर्भीकता के साथ उसने उत्तर दिया। तो वो लड़की जब जाने के लिए उससे कह बताई तो वो जो कंडक्टर था थोड़ा सा सोचा, लेकिन फिर उसको बैठा दिया। जब वो उसको बैठाने लगा और बस पर चढ़ाने लगा तो लड़की कही कि नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं स्वयं बैठ जाऊँगी। और वो सचमुच में जाकर वहाँ पर बैठ गई और ड्राइवर के बगल में, या हम कह सकते हैं कि वो जो कंडक्टर था वो भी थोड़ा सा हंसोड़ दिमाग का था और उसने कहा कि आइए बैठिए और उस एक और भी हंसने के लिए दो भाई रास्ता ताश की बेगम तशरीफ़ ला रही है और जाकर वो अपने जगह पर बैठ गई। उसके बाद वो पैसा भी भाड़ा तीस पैसे दे दी। उसके बाद बस खुल गई और वो बस जाने लगी और इधर से उधर वो सारी प्रक्रियाओं को देखने लगी, कभी बाहर देखती कभी भीतर देखती। और इसी क्रम में वो उसने जो चूँकि कौतूहल उसके मन में था कि कभी वो बस पर चढ़ी नहीं थी और एक जो बगल में सवारी थी उसने उसकी कौतूहलता को देखकर, अरे तुम ऐसे क्यों कर रही हो, तुम बैठो, ऐसा उसने, चूँकि वो खड़ा होकर इधर से उधर ताक रही थी, बाहर भी गर्दन कर रही थी, लेकिन वो जब उसके लिए कहा कि तुम बैठ जाओ आसानी से, तो उसने जवाब दिया कि मैं पूरा भाड़ा दी हूँ और जितना भाड़ा लगता है के लिए उतना मैं भाड़ा देकर, ऐसा नहीं बिना भाड़ा का बैठी हूँ। और उसके बात को सुनकर वो जो कंडक्टर था उसने भी कहा कि जी हाँ बेगम साहिबा, कोई बच्चा किराया थोड़े देता है, यह पूरा किराया देकर बैठी हुई है और ये टिकट भी ली है। तभी उसने कहा कि आप टिकट कहाँ दिए हैं, क्योंकि वो कंडक्टर टिकट नहीं दिया था। फिर कंडक्टर ने अपनी गलती को सुधारते हुए एक टिकट को फाड़ कर उसे दे दिया। उसके बगल में एक औरत आकर बैठ गई और औरत ने उसे कहा कि तुम अकेली कहाँ जा रही हो? तब उसने कहा कि मेरे पास टिकट है, आ, मैं शहर जा रही हूँ। फिर वो कंडक्टर ने कहा कि हाँ हाँ, इनके पास टिकट है और टिकट लेकर ये शहर जा रही है। तब वो बगल में जो औरत बैठी थी कि इतनी छोटी उम्र के बच्ची को अकेले जाना ठीक नहीं है और शहर में कहाँ जाना है, किस गली में जाना है, ये जा नहीं सकती है, भूल जाएगी। तब उसने फिर कहा कि नहीं ऐसा कोई करने की बात नहीं है, हम सब जानते हैं, सब जगह हम पहुँच जाएँगे, हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद बस आगे बढ़ती गई। रास्ते में एक बछड़ा मिला जो कि बस की आवाज़ से इधर से उधर दौड़ रहा था, उसको देखकर उसके मन में कौतूहल उठी। फिर आगे जाकर एक रेलवे फाटक मिला जहाँ कुछ देर बस रुकी, फिर ट्रेन धड़धड़ाते हुए बाहर निकली। फिर बस जाकर स्टेशन के पास रुक गई। सब लोग उतर गया, लेकिन वो लड़की बैठी रही। तब कंडक्टर ने कहा कि अब तुम्हारा जो पैसा दी वो ख़त्म हो गया, अब तुम बस से उतरो। फिर उस लड़की ने कहा कि नहीं, इसी बस से मुझे बाहर जाना, बाहर मतलब अब जिस जहाँ से मैं आई हूँ वहीं मुझे लौट जाना है। और तुरंत उसने तीस पैसा और दे दिया। फिर ड्राइवर के साथ जो कंडक्टर था वो नीचे उतरा तो उसने कहा कि तुम कुछ खाना पीना कर लो बेगम साहिबा। लेकिन उसने कहा कि नहीं, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मेरे पास जितने पैसे थे मैं भाड़ा के लिए दे दी। फिर उसने कहा कि ड्राइवर के साथ जो कंडक्टर नीचे उतरा था कि पैसा की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं पैसा दे दूँगा और तुम कहो तो मैं कुछ बाहर से खाने के लिए ला देता हूँ। लेकिन उसने फिर मना कर दिया कि नहीं नहीं, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और अंत में फिर बस खुली और बस खुलने के बाद समय से वो अपने घर पहुँच गई। तीन बज के चालीस मिनट पर लगभग घर पहुँची और घर पहुँची तो देखी कि उसकी माँ जग गई है और माँ किसी से बात कर रही है। और वो बात जिससे कर रही है वो दक्षिण गली वाली काकी थी, जो काफ़ी बातूनी थी और बात करने में उसको कोई हरा नहीं सकता था। उसने फिर पूछा कि तू कहाँ गई थी? हालाँकि अन्य मनस से पूछी, उसका जवाब भी वो नहीं दी। फिर बाद में बातचीत के कर क्रम में उस काकी और उसके माँ के बातचीत जो चल रही थी उसी में उसने कहा कि दुनिया में बहुत सारी घटनाएँ घटती रहती है, पता भी नहीं चलता है, फिर भी हम सोचते हैं और प्रयास करते हैं, लेकिन तब भी सचमुच में उन घटनाओं को हम नहीं समझ पाते हैं। बलि के माँ ने कहा कि हाँ हाँ ठीक कह रही हैं काकी। तो फिर इस ये सुनकर बलि क्या चीज़ बीच में टोक दी और उसके टोकते ही उसकी माँ ने कहा कि यही जो कह रही थी बाहर क्या होता है कुछ हम लोगों को पता नहीं, यानी बाहर जो होता है वो हम लोगों को घर में रहते हैं ये पता नहीं, बलि की माँ ने कहा। और यह सुनकर वो जो काकी बात कर रही थी तो उसने झल्ला कर बोली कि बीते भर की इस लड़की को तो देखो, बड़ों की बात में टांग अड़ाती है, जैसे बड़ी पुरखिन हो। काकी ने कहा, बली सुनकर भीतर ही भीतर मुस्कुरा कर रह गई और कोई जवाब नहीं दी। तो सचमुच में ये इन घटनाओं को जो कहानी इस कहानी के माध्यम से प्रदर्शित की गई है, बाल मनोविज्ञान की परिस्थिति को वर्णन करते हैं। और हम इसको बहुत ही संक्षिप्त में अगर कहना चाहें तो एक बच्चे की, एक बालक के मन में निर्भीकता, स्वाभिमान, वाक चातुर्य, संवेदना, जिज्ञासा, कल्पना, प्रबंधन, सौंदर्यानुभूति, सावधानी आदि बहुत सारे मानव गुणों को इस कहानी के माध्यम से छोटी छोटी घटनाओं को दर्शाकर दिखाने का प्रयास किया गया है। और सचमुच में हम लोग समझते हैं कि बच्चा पूर्णतः खाली है, लेकिन होता है इसका पूर्णतः उल्टा। धन्यवाद मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद। और बस की सैर वल्लिकनन द्वारा लिखी पुस्तक का सार संक्षेप यही है। धन्यवाद मित्रों।